वक्त और किस्मत पर कभी घमंड मत करो, क्योंकि सुबह उनकी भी होती है जिन्हें कोई याद तक नहीं करता। कहने का मतलब है ना, मैंने खुद के लाइफ में ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं जो एक टाइम पर बहुत ज्यादा अमीर थे, बहुत पैसे वाले थे, लेकिन आज बहुत गरीब है। कहने का मतलब है वक्त और किस्मत कब किसका बदल जाए किसी को नहीं पता है। तो कभी भी अगर आपका वक्त आए, आपका किस्मत साथ दे, तो घमंड कभी मत करिएगा, सभी के साथ एक समान बात करिएगा, ताकि कभी भी किसी मौके पर भी अगर आपका वक्त बदल भी जाए ना, तब भी वो इंसान जो है वो आपसे प्यार से, इज्जत से ही बात करे। और वही सबसे बड़ी चीज है इस जिंदगी में। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा, ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा PDF आपको सक्सेस की 98.in पर मिल जाएगा। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट आप लोग सक्सेस की 98.net से दे सकते हैं, या फिर हमारे एप्लीकेशन सक्सेस की 98 डाउनलोड कर कर अभी आपको Railway का पूरा 90 सेट मिल जाएगा आपको हमारे एप्लीकेशन पर मात्र 349 में, प्लस साल भर जितना एग्जाम आएगा उसका भी आपको दिया जाएगा। ठीक है, अगर 349 वाला पैकेज लेते हैं तो। और एक बात, बाई करने से पहले बहुत सारा टेस्ट फ्री दिया गया है, तो आप देख लेना क्वेश्चन का क्वालिटी है कैसा। ठीक है, और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 29 November के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और एक बात, कल रात को 11:30 बजे आपका करंट अफेयर क्लास हुआ था और PDF जो था 2 दिन का टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया गया है उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और कल रात वाला जो PDF है आपको आज दोपहर में 12 बजे तक मिल जाएगा। सो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने राज्य का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित करने जा रही है? यानी which state government is going to set up the state first vulture conservation centre. और ये स्थापित करने जा रहा है आपका Uttar Pradesh, option number B. और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल, कैपिटल लखनऊ, और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में किस देश को पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के लिए चुना गया था? पहला बार चुना गया है वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के लिए। कौन सा है वो? तो वो है आपका सऊदी अरेबिया को चुना गया है। पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के लिए चुना गया है सऊदी अरेबिया को। और सऊदी अरेबिया का यानी सऊदी अरब का कैपिटल रियाद है।
करेंसी आपका सऊदी रियाल है और वहां के जो राजा है उनका नाम है सलमान ऑफ सऊदी अरेबिया। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, अब्दुल्ला यामीन को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए पांच साल की जेल हुई है। आपको बताना है अब्दुल्ला यामीन जो है वो किस राष्ट्र के पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं, और ये रह चुके हैं आपके मालदीव के राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर डी। और मालदीव का राजधानी क्या है? माले। वहां पर मुद्रा इस्तेमाल की जाती है रुपया, और वहां के राष्ट्रपति कौन है? तो इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, ड्राफ्ट नेशनल कोड की समीक्षा के लिए जो एक कमेटी बनाई गई है, उस कमेटी के जो अध्यक्ष है, जो एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है, उसकी अध्यक्षता कौन करेगा, उनका नाम बताना है। और उस कमेटी के जो हेड होंगे उनका नाम है आपका मुकुंदकम शर्मा, ऑप्शन नंबर आपका ए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आपको बता, आपको पता होगा दमन एंड दीव और दादर एंड नगर हवेली, ये दो केंद्र शासित प्रदेश जो है वो अब मर्ज होने जा रहे हैं। अब इनके मर्ज होने के बाद टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश राज्य इंडिया में हो जाएंगे? तो वो हो जाएंगे आपके आठ। पहले नौ थे, जम्मू और लद्दाख वाला होने के बाद, आ, पहले सात थे, जम्मू और लद्दाख होने के बाद कितना हो गया? नौ हो गए। लेकिन अब ये दो होने के बाद कितने हो गए? तो फिर से आठ हो गए सात के बा-, नौ के बाद। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, किस पूर्व श्रीलंकाई क्रिकेटर को उत्तरी श्रीलंका प्रांत का गवर्नर नियुक्त किया गया है? और स्क्रीन पर जो व्यक्ति आपको दिखाई दे रहा है इन्हीं को बनाया गया है उत्तरी श्रीलंका प्रांत का गवर्नर। इनका नाम क्या है? सभी को पता है, जो क्रिकेट देखते हैं उनको तो पता ही पता होगा, अगर नहीं पता है तो आप क्रिकेट के फैन नहीं है। क्यों मैं इसलिए बोल रहा हूं, इनका नाम है मुथैया मुरलीधरन और ये इतने बड़े गेंदबाज है ना, आप टेस्ट मैच में, टेस्ट मैच जो आप देखते हैं टेस्ट मैच ना, उसमें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले प्लेयर यही है। 800 विकेट इन्होंने लिया है टेस्ट मैच में। ठीक है, और वनडे क्रिकेट में, वनडे क्रिकेट में भी सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पर है। 534 विकेट इन्होंने लिया है वनडे मैच में। तो समझ सकते हैं क्रिकेट के कितने बड़े स्टार प्लेयर है मुथैया मुरलीधरन। ठीक है, एक समय था कि स्पिनर का बोलबाला था, बस दो ही स्पिनर का, शेन वार्न और मुथैया मुरलीधरन। बड़े बड़े बल्लेबाज इनसे डरते थे इनके गेंद खेलने से। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारत में जापान के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? और फोटो में जो आपको दिखाई दे रहा है इन्हीं को नियुक्त किया गया है as a brand ambassador of Japan to India. और इनका नाम क्या है? संतोष सुजुकी, ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि न्यूजेन मोबिलिटी समिट 2019 की मेजबानी कौन सा राज्य करने जा रहा है? और यह करने जा रहा है आपका हरियाणा। और हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर है, वहां के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्या है और कैपिटल जो है हरियाणा का वो है आपका चंडीगढ़। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, कनाडा में कैबिनेट मंत्री के रूप में नियुक्त होने वाले पहले हिंदू कौन बन गए हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who has become the first Hindu to be appointed as a cabinet minister in Canada? और वो है आपका, और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, अनीता इंदिरा आनंद। यानी इनका नाम क्या है? अनीता आनंद। ये जो है इनको नियुक्त होने वाली पहली हिंदू है कनाडा कैबिनेट मंत्री में। और कनाडा का राजधानी है आपका ओटावा और कनाडा में मुद्रा इस्तेमाल किया जाता है कनाडियन डॉलर और वहां के प्रधानमंत्री का नाम है जस्टिन ट्रूडो। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, दो दिवसीय जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक हाल ही में कहां पर आयोजित की गई थी? और दो दिन का फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग जो है वो हुआ था आपका नागायो जापान में, ऑप्शन नंबर ए। और भारत के विदेश मंत्री है कौन, ये चीज आपको कमेंट कर कर अभी बताना है। ये आपका आज का पहला प्रश्न है कि भारत के विदेश मंत्री का नाम है क्या। और जापान के राष्ट्रपति सभी को पता है शिंजो एबे है, वहां का जो मुद्रा है वो येन है। और अच्छे से लिख दे रहा हूं यहां पर, वहां का मुद्रा क्या है? जापानी येन। और जापान का कंट्री क्या है? तो वो है आपका टोक्यो। अगला प्रश्न हमारे सामने है, राज्यपालों और उपराज्यपालों का दो दिवसीय सम्मेलन जो हुआ है वो कहां पर आयोजित किया जाएगा? और ये किया जाएगा आपका नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, उस पार्क का नाम क्या है जिसे भारतीय सेना ने सैनिक लेफ्टिनेंट नायब सूबेदार चुन्नी लाल को मनाने के लिए समर्पित किया है? बहुत बड़े आर्मी के सोल्जर थे, आप सभी को पता है, इनके नाम पर पार्क बना है। और ये कौन थे आप पढ़ लीजिएगा, बहुत बड़ा नाम है। कहा, ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो क्रॉस किया था, इसके वजह से इनको मार दिया गया था। और इनके नाम पर जो पार्क बनाया गया और इनको समर्पित किया गया उनका नाम क्या है? Goodwill park. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग पक्का याद रखिएगा। किस भारतीय मुक्केबाज ने राष्ट्रमंडल चैंपियंस चार्ल्स एडम को हराकर अपनी लगातार बारहवीं पेशेवर जीत का दावा किया है? वो कौन है जो राष्ट्रमंडल चैंपियन जो है चार्ल्स एडम को हराकर लगातार बारहवीं बार, तो उनका नाम है आपका विजेंदर सिंह, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, पांचवी ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा परिषद की बैठक किस राज्य में होगी? और ये होने जा रहा है आपका कहां पर? नई दिल्ली में। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया कैपिटल कैनबरा है, मुद्रा जो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, और वहां के प्रधानमंत्री कौन है? तो वो है आपके स्कॉट मॉरिसन। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जो राज्य हासिल किया है उच्चतम सड़क की लंबाई का निर्माण किया जा रहा है के तहत प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 2019 में, यानी 2019 में सबसे उच्चतम सड़क की लंबाई का निर्माण करने वाला कौन सा राज्य है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत? तो वो है आपका Jammu and Kashmir, option number आपका डी, ठीक है। और अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी इस्लामिक संगठन आलमी तबलीगी इज्तिमा जो ये होने वाला है मीटिंग, ये कहां पर होने वाला है? और ये होने वाला है आपका भोपाल में, ऑप्शन नंबर आपका डी भोपाल, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 29 November का, और इसका संपूर्ण पीडीएफ आपको वीडियो के description में मिल जाएगा, या फिर हमारे टेलीग्राम पे, या फिर आप सभी को सक्सेस की 98.in पर। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखेगा, ठीक है। चलिए।